हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका मेरे किचन swad-e-behatareen में। आज हम बनाने जा रहे हैं बच्चों की फेवरेट chocolate brownie. ये देखने में जितनी अच्छी लग रही है, खाने में भी उससे ज़्यादा अच्छी है। तो देखकर आप तो आपको अंदाज़ा लग ही गया होगा कि ये कितनी क्यूट, कितनी गुड लुकिंग है। लेकिन ये बहुत ज़्यादा healthy है कि आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं, क्योंकि इसमें मैंने बिना चीनी के, बिना maida के बनाया है। साथ ही इसमें कोई अंडा नहीं यूज़ हुआ है। आप इजीली इसे बिना ओवन के घर में कढ़ाई में बेक कर सकते हैं। तो ये brownie बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और healthy है। तो वीडियो को लास्ट तक आप ज़रूर देखिएगा, क्योंकि वीडियो में आपको बिल्कुल परफेक्ट मेज़रमेंट पता चलने वाली है। तो साथ ही अगर आपको पसंद आती है वीडियो तो आप वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए देखते हैं कि हमें ये chocolate brownie कैसे बनानी है। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है आधा कप गुड़। आधा कप गुड़ मैंने इसलिए बोला क्योंकि मैंने यहाँ पर एक कप गेहूँ का आटा लिया है maida की जगह। तो जो मैंने आधा कप गुड़ लिया है उसे हम पानी डाल देंगे थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना है, थोड़ा सा पानी डाल देंगे और जब तक पानी में गुड़ डिज़ोल्व नहीं हो जाता तब तक हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो तीन चार मिनट लगेंगे, ये डिज़ोल्व हो जाएगा पानी में। आप चाहें तो मार्केट से जैगरी का पाउडर भी मिलता है, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने चीनी को गुड़ से रिप्लेस किया है। तो यहाँ पर गुड़ जो है वो पानी में अच्छी तरीके से घुल गया है। तो हम क्या करेंगे ना, इसे किसी कपड़े की हेल्प से या फिर छन्नी से इसे हम छान लेंगे, जिससे इसमें जो भी इम्प्योरिटीज़ है ना वो बाहर निकल जाएं। गुड़ में अक्सर थोड़ी बहुत गंदगी सी रहती है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पर, अब हम ले रहे हैं वन थर्ड ऑयल। आप चाहें तो यहाँ पर मेल्टेड बटर या फिर देसी घी का भी यूज़ कर सकते हैं। फिर इसके बाद हम इसमें ऐड कर रहे हैं सेम क्वांटिटी में रूम टेम्परेचर पर रखा हुआ बिल्कुल फ्रेश दही। तो दही बहुत ज़्यादा ठंडी नहीं होनी चाहिए और खट्टी भी नहीं होनी चाहिए। और फिर दो, आधे कप से थोड़ा सा ज़्यादा हमने यहाँ पर लिया है दूध। अगर आप इसी मेज़रमेंट से बना रहे हैं तो आपको बिल्कुल भी आ, कम ज़्यादा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर हम इन सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे एक बार। फिर यहाँ पर हम रख रहे हैं एक स्ट्रेनर। यहाँ पर मैंने ले लिया है एक कप गेहूं का आटा। ठीक है, आप इसे और भी ज़्यादा healthy बनाने के लिए गेहूं के आटे को भी आप ओट्स या फिर रागी के आटे से रिप्लेस कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर मैंने ले लिया है one fourth teaspoon baking soda. ठीक है, अब इसे हम अच्छी तरीके से छान लेंगे। फिर इसे हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। एक ही साइड चलानी है हमें या फिर कट एंड फोल्ड की विधि से हम इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे।
परफेक्ट। तो बैटर हमारा अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है। तो यहाँ पर chocolate brownie बना रहे हैं। तो यहाँ पर हम दो चम्मच के करीब कोकोआ पाउडर डाल रहे हैं। साथ ही हमने यहाँ पर अमूल का डार्क chocolate लिया हुआ है। तो थोड़ा सा चॉप करके उसे भी हम बैटर में डाल देंगे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप ना चाहें तो बिल्कुल ना डालें। तो यहाँ पर हमने ये देखिए सब कुछ अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है। तो अब हम इसे साइड करते हैं और यहाँ पर मैंने cake टिन को भी लाइन अप कर लिया है। तो सारे बैटर को अब हम इसमें डाल देंगे। साथ ही यहाँ पर मैं ये जो थोड़ा सा ना वॉलनट है, मैंने इसे चॉप कर लिया है। आप चाहे तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, अपनी पसंद के अनुसार कोई दूसरा ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकती हैं। इससे क्या होगा ना, ये देखने में बहुत ज़्यादा अच्छे लगेंगे और टेस्ट तो अच्छा आएगा ही, साथ ही healthy भी हो जाते हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा वॉलनट ऐड किया है और थोड़ा सा डार्क chocolate की पीसेस भी ऊपर से मैं गार्निश कर दे रही हूँ। आप चाहें तो बिना इसके भी बना सकते हैं, सिंपल सा, या फिर चाहे तो सिर्फ chocolate चिप्स भी ऊपर से ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा टैप टैप करेंगे इसे हम, जिससे जो भी एयर बबल्स बने हो वो रिमूव हो जाए। अब मैंने कढ़ाई रख दी थी पहले से ही, थोड़ा सा प्री हीट हो गया है, तो इसमें हम इसे रख देते हैं हाथ को बचाते हुए आराम से। फिर हम इसे ढक करके 20 से 25 मिनट के लिए कुक कर लेंगे। baking टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लग सकता है, कम ऊपर नीचे हो सकता है। तो यहाँ पर देखिए पूरे 25 मिनट लगे हैं और ये हमारा जो brownie है ना बिल्कुल परफेक्टली बेक हो चुका है। मैं आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पर देखिए मैंने टूथपिक इंसर्ट कर किया है और इसमें बिल्कुल भी नहीं लगा, इसलिए मतलब हमारी brownie अच्छी तरीके से कुक हो चुकी है। तो जब brownie अच्छी तरीके से ठंडी हो जाए ना तभी आप इसे डिमोल्ड करिएगा, वरना ये टूट सकती है। तो देखिए बटर पेपर लगाया हुआ था मैंने, इसलिए ये आसानी से रिमूव हो गई। बहुत ही अच्छा टेक्सचर आया है इसका, बहुत ही कमाल का दिख रहा है। तो फ्रेंड्स आपको तो बहुत ज़्यादा पसंद आएगी और बच्चों के लिए भी ये बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो ना तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।